नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर। आज हम बात करेंगे nux vomica के बारे में। nux vomica जिसका कॉमन नेम है पॉइजन नट। ये दवा हम लोग अक्सर gastriccomplaints में देते हैं या फिर बहुत ही ऐसी चीज़ों में जैसे कि बहुत ज़्यादा मेडिकेशन का यूज़ हुआ है तो उनके आफ्टर इफ़ेक्ट्स को एंटीडोट करने के लिए हम ये मेडिसिन का यूज़ करते हैं। ये मेडिसिन हमें हमारे प्लांट किंगडम से मिलती है। चलिए जानते हैं nux vomica की पर्सनालिटी कैसी होती है। ये जो लोग होते हैं बहुत ही एम्बिशियस होते हैं, बिल्कुल इम्पेशेंट होते हैं, इरिटेबल होते हैं, बहुत ही गर्म मिजाज के लोग होते हैं। इनको हर वक्त लगता है कि ये सब काम करते रहे और बहुत ही डोमिनेंट नेचर के होते हैं, तो ये किसी के भी ऊपर अपना हक जमाने की कोशिश करते हैं। ये भले चाहे छोटे हों, बड़े हों या बूढ़े हों, अगर वो इंसान nux vomica है तो वो हर किसी के ऊपर डोमिनेट करने की कोशिश करता है, जिसके वजह से ये डोमिनेशन करने के लिए बहुत ही अग्रेशन में रहते हैं और बहुत ही वायलेंट हो सकते हैं किसी भी टाइम पर। अब जानते हैं हार्ड टास्क मास्टर। ये बहुत ही मल्टीटास्किंग पर्सनालिटी होती है। इनको अपना काम करने के लिए किसी भी हद तक जाने का वो रहता है। ये अपने काम को पूरा करने के लिए कोई भी दाम, शाम दाम दंड भेद अपनाते हैं। फिर हम जानते हैं इनके मेंटल जनरल्स को। ये बहुत ही इरिटेबल होते हैं, पैशनेट होते हैं और फास्टिडियस होते हैं। मतलब कि ये जो भी काम करते हैं उसमें बहुत ही सफाई होती है और ये अपने काम करने से भी ये नहीं सोचते कि इस काम को करने की वजह से किसी का बुरा होगा या अच्छा होगा। बस अगर उनके दिमाग में कोई भी बात सनक की तरह चढ़ गई तो वो उसे पूरा करके ही छोड़ते हैं। फिर हम जानते हैं इनके डार्क साइड को। ये बहुत ही ज़्यादा जेलस होते हैं, इनमें ईर्ष्या या घृणा भाव बहुत होता है। इनको लगता है कि कोई भी मेरे से आगे कैसे हो सकता है, अगर मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ या कुछ भी कर रहा हूँ तो मेरे आगे मेरे प्रशंसा के अलावा किसी और की प्रशंसा कैसे हो सकती है। इस चीज़ों को देखकर इनके अंदर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा भर जाता है और इसी चक्कर में ये सामने वाले को गिराने के लिए अलग-अलग तरह के षड्यंत्र रचते रहते हैं, जिसका मतलब होता है मैलिशियस। फिर हम जानते हैं इनकी क्रेविंग्स के बारे में। जैसा आपको पता है कि इनको स्टिमुलेंट्स लेने की आदत होती है। अब ये स्टिमुलेंट किसी भी फॉर्म का हो सकता है, जैसे कि चाय हो गई, कॉफ़ी हो गई, या फिर कोई भी ऐसी चीज़ या नारकोटिक्स भी हो सकते हैं। ये अपने काम को और अपने दिमाग को और ज़्यादा तेज़ करने के लिए या अपने अंदर एक बहाव लाने के लिए स्टिमुलेंट्स का यूज़ करते हैं। इनफैक्ट अगर इन्हें कॉन्स्टिपेशन होता है तो ये लैक्सेटिव्स का यूज़ करते हैं और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेनिंग करते हैं कि वो हर हालत में उनके शरीर से बाहर चल जाए।
इसमें भी हम देखेंगे तो इनका एक मेंटल जनरल है to get the work done by hook और बाय क्रुक, चाहे जैसे भी हो, किसी भी शाम दाम दंड भेद को यूज़ करके ये लोग अपना काम करवा लेते हैं, भले ही फिर उसके बाद उनके खुद का कोई काम हो या फिर इनकी कोई बॉडी की फिजिकल कंप्लेन हो। फिर हम आते हैं कॉम्प्लीमेंट्री रिलेशनशिप में। nux vomica और लाइकोपोडियम एक दूसरे के कॉम्प्लीमेंट्री होते हैं, यानी कि एक दूसरे के पूरक होते हैं। अब हम जानते हैं कि nux vomica बच्चे या लाइकोपोडियम बच्चे में हम डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे। आपको पता है कि हमें पूरी होम्योपैथी में दो मेडिसिन ही बॉस होती है, एक होती है nux vomica, एक होती है लाइकोपोडियम। जो nux vomica होता है वो कभी किसी से नहीं डरता, चाहे उससे ऊंचे पद पर कोई हो चाहे उससे नीचे पद पर हो। पर लाइकोपोडियम सिर्फ अपने नीचे वालों से नहीं डरता, पर अगर कोई भी उससे ऊंचे पद पर होगा वो, वो उससे ज़रूर डरेगा। nux vomica बहुत ही शरारती होता है, बहुत ही करेजियस होता है और कोई भी शैतानी करने में या कुछ भी करने में वो कभी डरता नहीं है। उसे ये पता है कि हो सकता है कि आगे जाके उसको सज़ा मिले, पर वो इस बात से बिना डरे भी वो शैतानी कर सकता है। उसकी शैतानियाँ ऐसी हो सकती हैं कि वो सामने वाले के लिए कोई बड़ी दिक्कत खड़ी कर दे। वहीं पर अगर लाइकोपोडियम का बच्चा होगा तो वो बहुत ही ज़्यादा डरपोक होगा, दूसरे से बोलेगा नहीं और अपने में ही रहना ज़्यादा पसंद करेगा। तो अब आप समझ सकते हैं कि nux vomica और लाइकोपोडियम को पहचानने के लिए आप थोड़ा सा उसके पास्ट में या बच्चों के चाइल्डहुड हिस्ट्री में आप देख सकते हैं या उनके पेरेंट्स से जान सकते हैं कि बच्चे का व्यवहार कैसा है। अब जानते हैं हम कॉम्प्लीमेंट्री में nux vomica एडल्ट और लाइकोपोडियम एडल्ट के बारे में। जैसा कि हमने पहले कहा था कि लाइकोपोडियम का बच्चा बहुत ही शाई स्वभाव का होता है, मतलब कि वो शर्माता रहता है। उसी तरह से लाइकोपोडियम का एडल्ट भी उसके हर मूव में आपको हेजिटेशन मिलेगी। वो सोचेगा कि अब मुझे ये काम करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, क्योंकि लाइकोपोडियम का जो एडल्ट होता है वो कभी भी अपना नुकसान नहीं उठाना चाहता। इस चक्कर में वो कोई भी गलत काम या ऐसा काम करने से बचता है जिसमें वो फंस जाए। वहीं nux vomica का जो एडल्ट होगा वो बहुत ही वायलेंट होता है। यहाँ पे जो रोड रोलर की पिक्चर लगी है, डॉक्टर शंकरन ने बोला है कि वो अपना काम इस तरीके से करता है जैसे कि कोई रोड रोलर हो, अगर उसके सामने कोई भी आता है तो वो उसको अपने रास्ते से हटा देता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं nux vomica और सल्फर की। nux vomica का जो पेशेंट होता है वो अक्सर चिली होता है, क्लीन होता है, आर्डेंट मतलब वो अपनी जगहों पे बहुत ही स्थिर होता है, और वेहमेंट वो हर चीज़ को एक्सप्रेस करता है बहुत ही अग्रेशन के साथ। उसी दूसरी तरफ सल्फर का जो बंदा होता है वो हॉट, डर्टी और लेज़ी होता है। उसके जो थर्मल्स होते हैं बहुत हॉट होते हैं, मतलब उसे बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, वो बहुत ही केयरलेस होता है, डर्टी होता है और लेज़ी।
जब हम याद करेंगे तो हमने पुरानी वीडियो में सल्फ़र में बात करी थी कि वो भी बहुत ही बिजनेस माइंडेड होता है। तो इससे मैं आपको एक रिलेशन बताती हूँ। हाल ही में एक सीरीज़ आई है ताज़ा खबर bhuvan bam की, जिसमें वसिया का कैरेक्टर है। अगर आप वसिया के कैरेक्टर को ध्यान से देखेंगे तो वो बंदा एक पैसे से दूसरा पैसा बनाता है, मतलब जब एक बार उसकी लॉटरी लग जाती है तो पैसे से पैसा बनाना शुरू करता है। तो वो हम कहीं ना कहीं कैरेक्टर देखेंगे कि वो सल्फ़र का कैरेक्टर है। पर जो बाद में उसके अंदर जो गुस्सा है, उसके अंदर जो अग्रेशन है, हर चीज़ को ख़रीदने की तमन्ना है, वो कहीं ना कहीं और स्टिमुलेंट्स की डिज़ायर है, वो उसको nux vomica का फेवरेट है। तो हम देख सकते हैं कि वो एक टाइम पर nux vomica की पिक्चर और अगले टाइम पर ही सल्फ़र की पिक्चर को शो करता है। आइए हम बात करते हैं मोस्ट जेलस रेमेडीज़ की। एपिस, हायोसाइमस, लैकेसिस और सल्फ़र हमारी बहुत ही जेलस या ईर्ष्यापूर्ण रेमेडीज़ होती हैं। अब हम इन्हें डिफ्रेंशिएट कैसे करेंगे? एपिस में हमें बिजीनेस और रेस्टलेसनेस मिलेगी, वही हायोसाइमस हमारा शेमलेस होगा और फुलिश होगा। लैकेसिस बहुत ही सरकास्टिक होगा जो कि दूसरों को टेढ़े मेढ़े कमेंट्स करता रहेगा। उसी जगह सल्फर बहुत ही क्वारलसम नेचर का मिलेगा। और अगर नक्स है तो वो एम्बिशियस भी होगा और जेलस भी मिलेगा। अब हम बात करते हैं एक्यूट की। हमें पता होना चाहिए कि सीपिया हमारी एक सीपिया जो हमारी पर्सनालिटी है उसकी एक्यूट पिक्चर में हम कई बार nux vomica को प्रेस्क्राइब करते हैं, क्योंकि सीपिया में रिलेशनशिप और ऑक्यूपेशन दोनों चीज़ मायने रखती है। वो इंडिपेंडेंट भी होना चाहती है और उसी जगह अपने रिलेशनशिप यानी अपनी ड्यूटीज़ को फॉलो भी करना चाहती है, फुलफिल करना चाहती है। सीपिया भी हमारे nux vomica की तरह इरिटेटिव या इरिटेशनफुल और चिल और कॉन्स्टिपेटेड होती है। उसी में भी अगर बिजनेस फेलियर का डर होता है जिसकी वजह से हम उसमें nux vomica प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। nux vomica एक तरफ जहाँ पर मेल रेमेडी को शो करती है, उसी जगह सीपिया दूसरी तरफ हमारी फीमेल रेमेडी को शो करती है। नेक्स्ट आइए बात करते हैं फिजिकल कॉन्कॉमिटेंट्स की। हमें nux vomica में पर्सपिरेशन मिलेगा अपर लिप्स में, डिज़ायर होगी फैटी और स्पाइसी फूड की, जिसे खाने की वजह से उसकी सारी फिजिकल कंप्लेंट्स बढ़ जाएंगी। नक्स में हमें डिज़ायर मिलेगी मीट की, डाइजेस्टिव डिस्टर्बेंसेस भी मिलेंगी और बहुत ज़्यादा उसमें हमारे इरेगुलरिटीज़ भी मिलती रहेंगी। स्लीपलेसनेस हमें मिलेगी सुबह तीन से लेकर पाँच बजे के बीच में। आइए जानते हैं कुछ रूब्रिक्स के बारे में। ये कैसे होते हैं? अब्यूजिव ड्रंकननेस ड्यूरिंग, दारू पीने के बाद ये बहुत ही ज़्यादा अब्यूजिव हो जाते हैं कि सामने वाले को गालियाँ देते रहते हैं और उसी में वायलेंट भी होते हैं। एलिमेंट्स फ्रॉम बिजनेस फेलियर, कोई काम ख़राब होने की वजह से इनकी कोई भी फिजिकल कंप्लेन या मेंटल जनरल फिजिकल मेंटल कंप्लेन में चेंजेस आना हम मिलता है। आर्डेंट मतलब कठोरता, बिजनेसमैन वॉर्न आउट, बहुत ज़्यादा काम करने के बाद इनकी फिजिकल कंप्लेंट्स में एग्रावेशन होना हमें मिलता है। Delusion, bed evening someone get into and no room it. इनको ऐसा लगता है कि इनका जो कमरा है वो बहुत ही छोटा हो गया है या इनका बिस्तर बहुत ही छोटा हो गया या फिर किसी ने उसमें कब्जा कर लिया है, या इस तरह का इनके दिमाग में ख्याली पुलाव पकता रहता है। जीलस, यानी कि ये अपने काम को लेकर बहुत ही एम्बिशियस हैं और बहुत ही एक्साइटेड हैं। फिर हम जानते हैं delusion, bed someone has sold it. इनको ऐसा लगता है कि किसी ने इनका बिस्तर ही बेच दिया, या इनको ऐसा फील होता है कि किसी ने इनकी प्रॉपर्टी को बेच दिया। नेक्स्ट है एनवी, मतलब कि शत्रुता। फिर है इंसेनिटी, ड्रंकननेस इन, जब ये दारू पी लेते हैं तो ये एकदम पागलों की तरह व्यवहार करते हैं। नेक्स्ट है इनका जेलेसी यानी ईर्ष्या। मैलिशियस, स्पाइटफुल, विंडिक्टिव, इसका मतलब है ये षड्यंत्रकारी, दूसरों से बदला लेने वाले और हमेशा षड्यंत्र रचने वाले ऐसे बंदे होते हैं। फियर ऑफ पॉवर्टी, इनके अंदर डर रहता है कि कहीं मैं गरीब ना हो जाऊं। नेक्स्ट है quiet, desires repose and tranquillity. इसका मतलब होता है desire for rest besides oneself. उन्हें ऐसा फील होता है कि कोई उनके पास है या वो किसी के साथ खड़े हैं। इरिटेबल when question, जब भी कोई उनसे कोई सवाल पूछेगा तो वो बहुत ही गुस्सा आ जाते हैं या झल्लाने लगते हैं। क्वाइट एमलियोरेट्स, शांत रह के उन्हें अच्छा लगता है। रिप्रोचेस अदर, वो हर वक्त दूसरे के एक्शन को क्वेश्चन करते हैं या कॉन्ट्रा इंडिकेट करते हैं। शॉर्ट स्लीप एमलियोरेट्स, थोड़ा सा एक छोटा सा नैप लेने से उनकी सारी फिजिकल कंप्लेंट्स या मेंटल कंप्लेंट्स में आराम मिलता है। आज की वीडियो यहीं पर समाप्त होती है। आप हमें कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी और नेक्स्ट वीडियो आपको किन चीज़ों पर चाहिए। तब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके हमें और आगे के बारे में बताते रहें। Thank you.